प्रदानमंत्री जी से अनुरोध है कि वे अपने आशिर वचनों से हमें कृतार्ट करें प्रदानमंत्री जी ये जो कारगन थोड़ा आपको विश्यस लगता होगा इस बार बजेट के बाद हमने ताय किया कि बजेट में जो चीज़े ताय की गई है उन्हीं लोग चीज़ों को लेकर के अलग-अलग सेक्टर जिनका इस बजेट की प्राफधानों से सिद्धा समद आपा है उनसे विस्तार से बात करें और एक एपरिल से जब नया बजेट लागू हो तो उसी दिन से सारी योजनाएं भी लागू हो सारी योजनाएं आगे भड़े और फरवरी और मार्श इसका भरपूर उपयोग इस तैयारी के लिए किया जाए बजेट जब हमने पहले के तुलना में करीब एक महिना प्रिपोन किया हुआ है तो हमारे पाद दो महिने का समय है उसका मैक्सिमम लाब हम कैसे ले और इसलिए लगातार अलग-अलग शेतर के लोगों से बात हो रही है कभी इनफा सेक्टर के सम्मंदित सबसे बात हुई कभी डिफेंस से सम्मंदित सबसे बात हुई आज मुझे हेल्ज सेक्टर के लोगों से बात करने का मोका मिला है इस वर्ष के बजेट में हेल्ज सेक्टर को जितना बजेट आवंटित किया गया है वो अफुद पुर्व हैं ये हर देश वासी को बहतर स्वास्त सुविधा देने की हमारी प्रतिवध्धता का प्रतीक है बीता वर्ष एक तरह से देश के लिए दुनिया के लिए पुरी मानुवजात के लिए और खास करके हिल्थ सेक्टर के लिए एक प्रकार से अगनी परिक्षा की तरह रहा था मुझे खुशी है कि आप सभी देश का हेल्थ सेक्टर इस अगनी परिक्षा में हम सफल हुए हैं अनेकों की जिन्दगी बचाने में हम काम्याब रहे हैं कुछ महिनों के भीतर ही जिस तरह देश ने करीब धाई हजार लेप्स का निटवर खड़ा किया कुछ दर्जन टेश्ट से हम आज करीब 21 करोड टेश्ट के पढ़ाव तक पहुँच पाए हैं यह सब सरकार और प्राइविट सेक्टर के साथ मिलकर काम करने से ही संबव हुआ है साथियो कोरोना ने हमें यह सबक दिया है कि हमें सिर्फ आज ही महामारी से नहीं लड़ना है बलकि भविश में आने वाली ऐसी किसी भी स्थित्री के लिए भी देश को तैयार करना है इसलिए हेल्स सेक्टर से जुड़े हर क्षेत्रों को मजबूत करना भी उतना ही आवशक है मेडिकल एक्विप्मेंट से लेकर मेडिसिन्स तक बेंटिलेटर से लेकर वैक्शिन्स तक साइन्टिफ रिशर्च से लेकर के सर्वेलेंस इंस्वा स्ट्रिक्चर तक डॉक्टर से लेकर के एपिडिमियोलोजिस्ट तक हमें सभी पर ध्यान देना है ताकि देश में भविश में किसी भी स्वास्त आपदा के लिए बहतर तरीके से तयार रहे पीएम आत्मनिरफर स्वस्त भारत योजना के पीछे मूल तह यही प्रेणा है इस योजना के तहत रिशर्च से लेकर टेस्टिंग और ट्रीक्मेंट तक देश में ही एक आधुनिक एको सिस्टिम विक्सित करना ताइक किया गया है पीएम आत्मनिरफर स्वस्त भारत योजना हर्च प्रेक्टम में हमारी शम्ताओं में विद्धी करेगी पंदरवे वित्ध आयोक इसकी सिफार से स्विकार करने के बाद हमारी जो लोकल बॉडिज हैं उनको स्वास्त सेवाओं को की व्यवस्ताओं के लिए 70,000 करोड रुपे से अधिक अतिरिक्ट मिलने वाला है यानि सरकार का जोर सिर्फ हेल्थ केर में निवेश पर ही नहीं है बलकि देश के दुर दराज वाले इलाकों तक हेल्थ केर को पहुचाने का भी है हमें ये भी ध्यान रखना है कि हेल्थ सेक्टर में किया गया निवेश स्वास्ति ही नहीं बलकि रोजगार के अवसर भी बढ़ाता है साथ क्यों कोरोना के दौरान भारत के हेल्थ सेक्टर ने जो मजबूती दिखाई है अपने जिस अनुभव और अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया है उसे दुनिया ने बहुत बारिक इसे नोट किया है आज पूरे विश्व में भारत के हेल्थ सेक्टर की प्रतिष्टा और भारत के हेल्थ सेक्टर पर भरोसा एक नए स्तर पर पहुंचा है हमें इस भरे भरोसे को ध्यान में रखते हुए भी अपनी तैयारिया करनी है आने वाले समय में भारतिय डॉक्टरों की डिमांड विश्व में और ज्यादा बढ़ने वाली है और काराण है ये भरोसा आने वाले समय में भारतिय नर्सीज भारतिय परामेडिकल स्टाप की डिमांड पूरी दुनिया में बढ़े गिये अपलिक करके रखी है इस दौरान भारतिय दवाईया और भारतिय वैक्षिनों ने एक नया भरोसा हासिल किया है इनकी बढ़ती दिमांड के लिए भी हमें अपनी तैयारी करनी होगी है हमारे मेडिकल एजुकेशन सिस्टिम पर भी स्वाभावी कुरुप से लोगों के द्यान जाएगा उस पर भरोसा बढ़ेगा आने वाले दिनों में दुनिया के और देशों से भी मेडिकल एजुकेशन के लिए भारत में पढ़ाई करने के लिए विद्यार्थियों के आने की संभावना भी बढ़ने वाली है और हमें इसे प्रोत्साइब भी करना चाहिए कोरोना के दोरान हमने वेंटिलेटर और अन्य सामान बनाने में जो महारत हासिल कर ली है इसकी वैश्विक डिमांड पूरी करने के लिए भी भारत को तेजी से काम करना होगा क्या भारत ये सपना देख सकता है कि दुनिया को जिस जिस आधुनिक मेडिकल एक्विप्मेंट की आवश्रक्ता है वो कॉस्ट एफ़ेक्टिव कैसे बने भारत ग्लोबल सप्लाइर कैसे बने और एफ़र्डिबल विवस्ता होगी सस्टेनिबल विवस्ता होगी यूजर फ्रेंडली टेक्नलोजी होगी मैं पक्का मानता हूँ दुनिया की नजर भारत के तरफ जाएगी और हिल्ट सेक्टर में जरूर जाएगी साथियों, सरकार का बजेट निश्चित तोर पर एक कैटलिक एजेंट होता है लेकिन बात तभी बनेगी जब हम सब मिलकर के काम करेंगे साथियों, स्वास्थ को लेकर हमारी सरकार की अप्रोच पहले की सरकारों की सोच से जरा अलग है इस बजेट के बाद आप भी ये सवाल देख रहे होंगे जिसमें स्वच्छता की बात होगी पोशन की बात होगी वेलनेस की बात होगी आई उसका हेल्ट प्रानिंग होगा ये सारी चीजें एक होलिस्टिक एप्रोच के साथ हम आगे बढ़ा रहे हैं यही बो सोच हैं जिसकी वेज़े से पहले हेल्ट सेक्टर को आम तोर पर टुकडों में देखा जाता था और टुकडों में उसका हेंडल किया जाता था हमारी सरकार हेल्थ इस उसको टुकडों के बजाए एक होलिस्टिक तरीके से एक इंटिगेटेड एप्रोच की तरफ से और एक फोकस तरीके से देखने का प्रयास कर रही हैं इसलिए हमने देश में सिर्फ ट्रिक्मेंट ही नहीं वैलनेस पर फोकस करना शुरू किया है हमने प्रिवेंटन प्रिवेंशन से लेकर क्यों तक एक इंटिग्रेटेड एप्रोच अपनाई है भारत को स्वस्थ रखने के लिए हम चार मोर्चों पर एक साथ काम कर रहे हैं पहला मोर्चा है बिमारियों को रोकने मतलब की प्रिवेंशन आफ इलनेस और प्रमोशन आफ वैलनेस स्वच्च भारत अभियान हो योग पर फोकस हो पोशन से लेकर गर्ववती महिला हो और बच्चों को समय पर सही कैर और ट्रिट्मेंट हो शुद्ध पीने का पानी पहुचाने का प्रयास हो ऐसे हर उपाय इसका हिस्सा है दूसरा मोर्चा गरीब से गरीब को सस्ता और प्रभावी इलाज देने का है आईश्मान भारत योजना और प्रधान मंत्री जन अवसेदी केंदर जैसी योजना आएं यही काम कर रही है तीसरा मोर्चा है हेल्थ इंफास्टर और हेल्थ केर प्रफेशनल्स की कॉंटिटी और कॉलिटी में बढ़ोतरी करना बीते छे साल से एम्स और इस तरके दूसरे संस्तानों का विस्तार देश के दूर सुदूर के राज्यों तक किया जा रहा है देश में जादा से जादा मेडिकल कॉलेज बनाने के पिछे भी यही सोच है चौथा मोर्चा है समस्याओं से पार पाने के लिए मिशन मोड पर फोकस तोर पर और समय सीमा में हमें काम करना मिशन इंद्र धनुष का विस्तार देश के आदिवासी और दूर्द्वराज के हिलाकों तक किया गया है देश से टीवी का खिलाब जंग और टीवी को खत्म करने के लिए दुनिया ने 2030 का टार्गेट रखा है भारत ने 2025 तक का लक्ष रखा है और मैं चाहूंगा कि टीवी की तरफ से इस समय विशेद्यान इसलिए देने के लिए मैं कहूंगा कि टीवी भी एक प्रकार से इंफेक्टेड परसन के ड्रॉप्लेट से ही फैलती है टीवी की रोक्ताम में भी मास पहनना, अर्ली डायोनेसिस और ट्रिट्मेंट ये सारी बाते अहम है ऐसे में कोरोना काल में जो हमें अनुभव मिला है जो एक प्रकारते हिंदुस्तान के कॉमन में तक पहुँच चुका है अब उसी हमारी प्रक्टिसिस को हम टीवी के खेत्र में भी उसी मोड में काम करेंगे तो टीवी से जो हमें लड़ाई लड़नी है बहुत आसानी से हम जीच सकते हैं और इसलिए कोरोना का एक्सपिरियंस कोरोना के कारान जन सामाने में जो जागरूत की आई है वो बिमारी से बचने में भारत के सामाने नागरिक ने जो योगदान दिया है उन सारी चीजों को देख करके लगता है कि इसी मोडिल को आवशक के सुधार के साथ एडिशन ऑल्टनेशन के साथ अगर हम टीवी पर भी लागू करेंगे तो 2025 का टीवी मुक्त भारत का सपना हम पूरा कर सकते हैं इसी तरह आपको याद होगा हमारे हाँ खास करके उत्तर प्रदेश में गोरगपूर वगेरी जो खेत्र हैं जिसे पुर्वांचल भी कहते हैं उस पुर्वांचल में दिमागी बुखार से हर वर्ष हजारों की तादाब में बच्चों की दुरुखुत मृत्य हो जाती थी भारत के संसद में भी उसकी चर्चा होती थी एक बार तो इस विशे पर चर्चा करते हुए हमारे वर्तमान उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी बहुत रो पड़े थे उन बच्चों की मरने की स्थिती देख करके लेकिन जबसे वो वहां मुख्यमंत्री बने उन्होंने एक प्रकार चे फोकस अक्टिविटी थी पूरी तरह जोर लगाया आज हमें बहुत आशास्पत प्रणाम मिल रहे हैं हमने दिमागी बुखार को फैलने से रोकने पर जोर दिया इलाग की सुविधाय बढ़ाई तो इसका अब असर भी देख रहा है सांत्यों कोरोना काल में आयूट से जुड़े हमारे नेटवर्ट ने भी बहतरीन काम किया है ना सिर्फ human research को लेकर बल्कि immunity और scientific research को लेकर भी हमारा आयूश का infrastructure देश के बहुत काम आया है भारत की दबाओं और भारत की व्यक्षिन के साथ साथ हमारे मसालों हमारे काडे का भी कितना बड़ा योगदान है यह दुनिया आज अनुभाव कर रही है हमारी traditional medicine ने भी विश्व मन पे अप्पी एक जगा बनाई है जो traditional medicine से जुड़े हुए लोग है जो उसके उत्पादन के साथ जुड़े हुए लोग है जो आयुरुवेदिक परंपराओं से परिचित लोग है हमारा फोकस भी ग्लोबल रहना चाहिए विश्व जिस प्रकार से योग को आसानी से स्विकार कर रहा है वैसे ही वीज्व है होलिस्टीग फिल्ट केर की तरब गया है इंद साइड इफेक्ट से मुक्थ हिल्ट केर विश्व का ध्यान गया है उसमें भरत की traditional medicine बहुत काम आ सकती है भरत की जो traditional medicine है वो मुख्यूं तह हर्बल बेज हैं अर उसके कारण विश्वमें उसका आकर्शन बहुत तेजी से बढ़ सकता है हम के सबंद में लोग निश्चिन दोते हैं इससे कोई हामफुल नहीं है क्या हम उसको भी जोड लगा सकते हैं हमारे हेल्थ के बजेट को और एक शित्र में काम करने वाले लोग मिलकर के कुछ कर सकते हैं कुरुनों के दोरान हमारी परंपराकत और श प्रेडिशनल मेडिशिन में विश्वास करने वाले पी सही और उसमें उससे अलग हमारे मेडिकल प्रफेशन जोड़े हुए लोगों के लिए गर्व की बात है कि विश्व साथ स्वास्त सेंटर डबली ओचो भारत में अपना ग्लोबल सेंटर ओप ट्रेडिशनल मेडिश भी शुरू करने जा रहा है अल्डेड उन्होंने एनॉंसमेंट कर दिया है भारत सरकार उसकी प्रक्रिया भी कर रही है यह जो मान सम्मान मिला है इसको हमें दुनिया तर कप पहुंचाना हमारा दाई तो बनता है साथियों एक्सेसिबिलिटी और एफ़र्डिबिलिटी को अम नेक्स लेवर पर ले जाने का समय है और इसलिए अब हेल्ट सेक्टर में आधुनिक टेक्नलोजी का उप्योग बढ़ाया जा रहा है डिजीटल हेल्ट मिशन देश के सामान्य नागरिकों को समय पर सुविदा के अनुसार प्रभावी इलाज देने में बहुत मदद करे गा साथियों बीते सालों की एक और एप्रोच को बदलने का काम तेजी से किया गया है यह बदलाव आत्म निर्भर भारत के लिए बहुत जरूरी है आज हम फार्मसी अब दो वर्ल इस बात पर गर्व करते हैं लेकिन आज भी कई बातों के लिए जो रौ मट्रियल है उस पर हम विदेशों पर निर्भर है दबाओं और मेडिकल डिवाइसिस के रौ मट्रियल इसके लिए देश पर निर्भरता हमारी इंडस्ट्री के लिए भी विदेशों पर गुजारा करना कितना बुरा अनुबव हम नहीं नहीं है इसलिए गरीबों को सस्ती दमायों उपकरन देने में भी यह बहुत बड़ी कठिनाई पदा करते हैं कि हमें इसका रास्ता खोजनाई होगा भारत को हमें इन शेत्रों में आत्मनिर भर बनाना ही होगा इसके लिए चार विशेश योजनाई इन दिनों की गई हैं बजेट में भी उसका उल्लेख हैं आपने भी अध्यन किया होगा इसके तहट देश में ही दवाओं और मेडिकल उपकरणों के रो मट्रियल के उत्पादन के लिए प्रोड़क्शन लिंक इंसेंटिव दिये जा रहे हैं पी एलाई इसी तरह दवाएं और मेडिकल डिवाइसिज बनाने के लिए मेगा पार्स के निर्मान को भी अच्छा रिस्पाउंस मिल रहा है साथियों देश को सिर्फ लास माइल हेल्ट एक्सेस ही नहीं लेकिन हमें हिंदुस्तान के हर कौने में दूर दुरात के खेत्रों में जैसे हमार यहां जब इलेक्शन होता है तो रिपोर्ट आती है एक बत दाता था वहां भी पोलिंग बूट लगा बुजे लगता है हिल्ट सेक्टर में भी एजुकेशन यह दो ऐसे विशे हैं कि जहां एक नागरिक होगा तो भी हम पहुँचेंगे यह हमारा मिजाज होना चाहिए और हमें इस पर जोड़ देना है उस पर हमें पूरी कोशिश करनी है और इसलिए सबी खेत्रों में हेल्ट एक्सेस पर भी हमें जोड़ देना है देश को वेलनेस सेंटर चाहिए देश को डिस्टिक होस्पिटल चाहिए देश को क्रिटिकल केर उनिट चाहिए देश को हेल्ट सर्वेलेंस इंफरस्ट्रक्चर चाहिए देश को आधूरिक लेप चाहिए देश को टेली मेडिसिन चाहिए हमें हर स्तर पर काम करना है हर स्तर को बढ़ावा देना है हमें ये सुनिशित करना है कि देश की लोग चाहे वो गरीब से गरीब हो चाहे वो सुदूर इलाकों में रहते हो उन्हें बेस पॉसिबल ट्रीटमेंट मिले और समय पर मिले और इन सभी के लिए जब केंद्र सरकार, सभी राज्य सरकारे, स्थानिय निकाय और देश का प्राइवेट सेक्टर मिलकर काम करेंगे तो बहतर नतीजे भी मिलेंगे प्राइवेट सेक्टर, PM जय में हिस्तेदारी के साथ साथ, पब्लिक हेल्थ लेबोरेटिज का नेटवर्क बनाने में PPP मोडेल को भी सपोर्ट कर सकता है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन, नागरीकों के डिजिटल हेल्थ रिकॉर्ड और दूसरी कटिंगेज टेक्नलोजी को लेकर भी साज़ेदारी हो सकती है मुझे विश्वास है कि हम सभी मिलकर एक मजबूत साज़ेदारी के रास्ते निकाल पाएंगे स्वस्त और समर्थ भारत के लिए आप मंदिर पर समाधान तलास कर पाएंगे मेरा आप सबसे आगर हैं कि यह हम जो एक स्टेक हुल्डर्स के साथ इस विशे के जो ग्याता लोग हैं उनके साथ जो चर्चा कर रहे है बजेट जो आना था आ गया है बहुत ही अपक्या पेख्षाएं होगी वो शायद इसमें नहीं होगा लेकिन उसके लिए कोई यह कोई आखरी बजेट नहीं है अगले बजेट में देखेंगे आज तो जो बजेट आया है इसका तेजगती से जादा से जादा और जल्दी से जल्दी हम सब मिलकर इंप्लिमेंटेशन कैसे करें ववस्ताइं कैसे विक्षित करें सामान ने मानुवी तक पहुँचने में हम तेजी कैसे लाएं मैं चाहूंगा आप सब का अनुभव आपकी बाते आज भारत सरकार को बजेट के बाद हम पार्लामेंट में तो चर्चा करते हैं पहली बार बजेट की चर्चा सम्मंदित लोगों से हम कर रहे हैं बजेट के पूर्व चर्चा करते हैं तब सुजाव की होती हैं बजेट के बाद चर्चा करते हैं तब समाधान की होती है और इसलिए आईए हम मिल करके समाधान निकाले हम मिल करके बहुत तेज गती से आगे बढ़े और हम सब मिल करके चले सरकार और आप अलग नहीं है इस सरकार भी आप ही की है और आप भी देश के लिए ही हैं हम सब मिल करके देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को ध्यान में रखते हुए हम सब मिल करके हैं हेल्ट सेक्टर का उजवल भविश्य तंदुरस्त भारत के लिए हम सब इस बात को आगे बढ़ाएंगे आप सबने समय निकाला है आपका मारदर्शन बहुत काम आएगा आपके सक्रिय भागेदारी ब बहुत काम आएंगे आप सुझाव भी देंगे साजेदारी भी करेंगे आप अपेख्षाएं भी करेंगे जिम्मेदारी भी उठाएंगे इसी विश्वास के साथ बहुत बहुत धन्यवाद लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले